आप सभी प्रिये दर्शिकों का स्वागत है बात करेंगे एक्सिस बैंक के बारे में, देखे, quarter two result आ गए है, और ये आपको जो गिरावट मिली है quarter two result के बाद में, उसका visualization करेंगे, क्यों आज इतनी बड़ी गिरावट आई है, और क्या होंगे सही level एक्सिस बैंक के, technically आपक चलका visualization करते हैं, सबसे पहले अच्छे quarter result आई है, पर फिर भी गिरा है, ऐसा क्यों, सबसे पहले NIM की बाद करें, तो NIM जो year और year growth है, वो less than 10% होना एक अच्छी बात नहीं है, बैंक के लिए, तो इसमें net interest income 10% से कम grow हुई है year on year, तो यहाँ पर ये deceleration है actually, क्योंकि inflation cost को भ provisions, provisions जहां उन्हें ने धाई हजार करोड के रखे हुए थे, अब वो less than 1000 करोड के हो गए है provision, तो ये भी कोई अच्छी ख़बर नहीं है, जिसकी वज़ए से provision कम करने की वज़ए से, उन्होंने profit तो दिखाया है, पर real में यहाँ पर challenges है, तो देखिए, 927 करोड का provision रखा है देखिए, करीब-करीब 2,5 करोड शेर गिर चुके हैं, खुलते के साथ ही सबसे पहली candle जो बनी है 814 के आसपास, और फिर अब 797 के आसपास ट्रेडिंग कर रहा है, कुछ अगर volume का देखे तो सुबह के 2 गंटे में ही करीब 24 million share hand exchange हो चुके हैं, और पिछले 5 दिनों का low candle स इसको खरीदने की आपको जरुरत नहीं है, 755 से लेकर 730 का जो है support है, एक पहला trench यहाँ पर आप खरीद सकते हैं, bandwidth अभी कम है, तो हो सकता है, और गिरावट तेजी सा है, MACD काफी तेज शार्प फॉल दिखाया है, तो हो सकता है, यहाँ पर MACD भी इसको नीचे की तरफ को cell signal दिखा दे, और अगर आप कोई specific query है, तो please comment box में जरूर डालेगा, हम आप answer करने की कोशिश करेंगे, vortex indicator भी यहाँ पर अभी एक की नीचे आने की बात कर रहा है, तो यह एक position हो सकती है, जो और थोड़ा सा नीचे जाए, तो technically यह bounce back तो expected है, पर support तक जाने की अभी कोशि है, तो हम से contact कीजिए, चनल का फाइप एफरोल दियान रखिए, और अगर हमारे साथ जुड़ना चाहता है, तो mail drop कीजिए, जहीं जबारत, bye guys